तरन छाबरा तरन छाबरा कौन है? तो neemans के बारे में तो आप जानते होंगे। neemans जो कि एक फुटवेयर की brand है और काफ़ी बड़ी brand है, ठीक है, और उसके काफ़ी अच्छे अच्छे shoes मार्केट में लॉन्च होते हैं और आप में से कुछ व्यूअर्स ने पहना भी होगा neemans का shoes, ठीक है। तो तरन छाबरा जो कि फाउंडर है neemans के, और जो neemans जो brand है ये फाउंड हुई थी 2017 में और हैदराबाद बेस्ड ये brand है। तो ये स्टार्ट कैसे हुआ neemans की जो brand की जर्नी है? तो जो तरन छाबरा हैं वो यूएसए में रहते थे और यूएसए यानी कि अमेरिका की न्यू जर्सी में रहते थे। पहले काम किया करते थे, बिजनेस एनालिटिक्स हेड थे ये फार्मास्यूटिकल कंपनीज में। तरन छाबरा स्पेन जा रहे थे और स्पेन जाने के लिए वो ट्रेन ले रहे थे, ठीक है। तो उस टाइम क्या हुआ, उनकी ट्रेन छूट गई। क्यों छूटी? और यहीं से जो neemans है brand का जो बर्थ हुआ यानी स्टार्ट हुआ। कैसे? तो रीज़न ये था ट्रेन छूटने का because of बहुत सारे लगेज, यानी कि वो जो बैग पैक कर रहे थे स्पेन जाने के लिए, तो वो अपने बैग पैक में बहुत सारे पेयर ऑफ shoes रख रहे थे। लाइक पता ही आपको हर एक ओकेशन का एक अलग shoes होता है, जैसे कि पार्टी में जा रहे हैं तो वो shoes अलग होता है, फिर उसके बाद शादी में जा रहे हैं या फिर स्पोर्ट्स के लिए जा रहे हैं, ठीक है, वो shoes अलग होता है, कैजुअल अलग होता है। तो बहुत सारे ओकेशन के shoes होते हैं। तो वैसे ही तरन छाबरा भी हर एक ओकेशन के shoes जो हैं पैक करके अपने बैग में रख रहे थे। तो उसी चीज़ के कारण जो लगेज पैक कर रहे थे उनकी ट्रेन छूट गई। तो उनके माइंड में एक ख्याल आया, ये ख्याल आया कि कोई ऐसा एक brand होना चाहिए जो कि सिर्फ एक पेयर shoes बनाए और उसी एक पेयर shoes को कैरी करे जिसके अंदर हम सभी काम को निपटा लें, ठीक है, ज़्यादा हेवी लगेज करने की कोई ज़रूरत नहीं हो, ठीक है। तो ये बात वही हो रही है जो मैं हमेशा अपने वीडियो में बोलता हूँ, जहाँ लोगों को प्रॉब्लम दिखती है वहाँ entrepreneurs को अपॉर्चुनिटी दिखती है। तो तरन छाबरा को वहीं से एक ये ख्याल आया कि सभी को प्रॉब्लम होती होगी, जैसे आज मुझे प्रॉब्लम ये हुई है। दैट्स वाई तरन छाबरा ने ये सोचा कि एक ऐसा brand होना चाहिए जो कि एक पेयर shoes में ही सभी ओकेशन को निकाल दे। तो उन्होंने ढूंढना स्टार्ट किया हर जगह कि ऐसा कोई brand है क्या, तो उन्हें कहीं भी वो brand नहीं मिला जो कि एक पेयर ऑफ shoes के साथ में हर एक ओकेशन को कवर करे। तो उनके माइंड में आया कि हम इसी फील्ड में एक हम brand बनाएंगे नीमैन का, और फिर वो लग गए इस brand को बिल्ड करने में। उसके बाद फिर ये कैसे हुआ, एक यूएसपी स्किन की क्या है, neemans का shoes ये किससे बना है, तो ये बना है natural renewal merino wool and castor bean oil and recycled rubber and earth nature friendly materials. Taran Chhabra, Taran Chhabra का जो बैकग्राउंड है वो फुटवेयर एंड डिज़ाइनिंग से थोड़ा बहुत था, तो इन्होंने सोचा कि कैसे बनाया जाए एक इको फ्रेंडली अच्छा shoes. तो उसके लिए ये वर्ल्ड में हर एक मैन्युफैक्चरर के पास घूमना इन्होंने स्टार्ट किया। तो वहाँ पे इन्होंने क्या पाया कि जो भी मैन्युफैक्चरर्स हैं वो वहाँ पर जो shoes बना रहे थे वो बना रहे थे synthetic and heavy chemical fibre से, जो कि इन्वायरमेंट के लिए बहुत बेकार है। तो फिर उन्होंने सोचा कि मुझे कुछ हट के करना है जो कि नेचर को ख़राब ना करे। तरन के माइंड में एक क्वेश्चन आया कि जब लोग खाने के लिए ऑर्गेनिक फूड ढूंढते हैं, हेवी न्यूट्रिशन वाले फूड ढूंढते हैं, तो फिर वो shoes क्यों नहीं? तरन छाबरा को फिर एक सोर्स मिला जो कि था marino wool. ये marino wool कहाँ पाया जाता है? तो ये ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। और ये मरीनो क्या है? तो मरीनो एक एनिमल है, ठीक है, जो कि वूल फाइबर से shoes बनता है, ठीक है। तो तरन ने ये देखा कि इसका हम यूज़ करेंगे, रिसाइकल कर सकते हैं इसको। ये जो एनिमल है आ, इसका जो वूल है ये थोड़ा डिफरेंट होता है। कैसे? दो टाइप के वूल होते हैं, एक तो नॉर्मल वूल होता है और ये जो marino wool है, वूल फाइबर बहुत सॉफ्ट होता है। तरन ने सोचा कि इससे हम shoes बनाएंगे, because वो जो shoes चाहते थे बनाना वो बहुत सॉफ्ट shoes बनाना चाहते थे जो कि लोग को एक कंफर्ट दे, ठीक है। तो ये जो मरीनो है शिप, ये हर साल जो कि वूल है वो प्रोड्यूस करती है अपने बॉडी के ऊपर में, और साल दर साल वो उनके बॉडी से कट के और उसके फाइबर से shoes बनता है। इसका जो नाम है ये कैसे नीमैन पड़ा और इनका लोगो क्रिएटिव क्यों है? तो ये जो नेम है ये इनके मॉम एंड डैड से आया। कैसे? तो इनकी मॉम का जो नेम है वो है नीलम, एंड जो इनके डैड हैं उनका नेम है मंजीत। तो नीलम का नी एंड मंजीत का मन, तो हो गया नी मैन। तो वहाँ से नीमैन की शुरुआत एक लोगो नेम के कह सकते हैं। मैंस के तीन कैटेगरीज के shoes हैं। First neemans wool classic sneakers, Neeman wool लो joggers, Neeman wool loafers. बात करते हैं neemans के Business Model के बारे में। तो neemans का जो Business Model है ये फर्स्ट इनका डी टू सी का है। डी टू सी यानी कि डायरेक्ट टू कंज्यूमर, जैसे कि मैं हमेशा बोलते रहता हूँ, बोट का भी है जैसे। तो डायरेक्ट टू कंज्यूमर इनका खुद का प्लेटफॉर्म है जिसके थ्रू पैन इंडिया में ये अपना, आ, जो shoes हैं ये डिलीवर करते हैं सभी कस्टमर के डोर स्टेप पे डी टू सी से। अगर हम बात करें अदर जो प्लेटफॉर्म्स हैं जायंट ई कॉमर्स, तो वो है अमेजन, ठीक है, और भी हैं फ्लिपकार्ट, अमेजन से। और अगर हम बात करें प्राइसिंग की तो इनका एक shoes का जो प्राइस है वो है 5500 और एक shoes का रेट है 5800। बात करते हैं फंडिंग एंड इन्वेस्टमेंट की, तो neemans को मार्च 2020 को 1 मिलियन डॉलर की फंडिंग मिली थी और वो भी प्री सीरीज़ ए राउंड की फंडिंग। और जो उनके इन्वेस्टर्स थे वो है एनी कट, एंजल एंड लिस्ट। बात करते हैं ग्रोथ की, तो neemans के वेबसाइट पे अगर आप जाएंगे तो वहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे आपको रिव्यूज़ देखने को मिलेंगे, ठीक है। जहाँ तक अगर हम बात करें इनके कस्टमर्स की, तो जो इनके कस्टमर्स हैं रिपीटेड कस्टमर्स, जो कि हर एक बिजनेस में बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो वो है 25% इनके, अ, री ऑर्डर करने वाले कस्टमर्स हैं, ठीक है। अगर हम बात करें इनकी ग्रोथ की, तो मंथ ऑन मंथ का जो ग्रोथ है वो है 30% का। तो neemans का जो brand है shoes है, आई थिंक आप भी यूज़ करते होंगे, और इनका जो shoes है काफ़ी प्रीमियम होता है, ठीक है। तो ये कहाँ से आया इनके माइंड में ख्याल? बिकॉज पर्पस ड्रिवन brand ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। लाइक shark tank में भी जितने शार्क्स हैं वो हमेशा ये बोलते हैं कि हमें पर्पस ड्रिवन ब्रांड्स काफ़ी अच्छा लगता है, जो कि लोगों की प्रॉब्लम को सॉल्व करता हो, एक गैप को फिल करता हो। तो वैसे ही ये जो फाउंडर हैं neemans के, इन्होंने भी इस प्रॉब्लम को सॉल्व किया। क्या था वो प्रॉब्लम? तो हम सभी जो, अ, बहुत सारे लगेज लेके जाते हैं shoes का, है ना, 5-6 पेयर, अ, 7 पेयर जो भी हम लेके जाते हैं, तो उनके माइंड में ये आया कि लोग जो इतना हेवी लगेज कैरी करते हैं shoes का, उसको हटा के क्यों ना हम एक, अ, एक ही shoes, अ, डालें, और वो भी एक क्रिएटिव आइडिया के साथ में, वो भी कैसे, तो marino wool से। तो ये कितना क्रिएटिव हुआ। और अभी के टाइम में उनका brand बहुत प्रीमियम है और सेलिब्रिटीज़ भी यूज़ करते हैं। तो यहाँ से आपको सीखने को क्या मिलता है, जहाँ पे लोगों को प्रॉब्लम दिखती हो वहाँ entrepreneurs को अपॉर्चुनिटी दिखती हो। एंटरप्रेन्योर जो हैं इनको अपॉर्चुनिटी दिखी कहाँ पे, तो shoes के कैटेगरीज में, और वो गैप को इन्होंने फुलफिल किया।
तो सेम टाइप से आप भी देखिए मार्केट में किस गैप को आप फुलफिल कर सकते हो जहां लोगों को प्रॉब्लम दिख रही है, और आप अगले साल shark tank में भी जा सकते हो। और आपको अगर इन्वेस्टमेंट फंडिंग चाहिए तो आपको थोड़ा सा कोई बिजनेस क्रिएटिव करना होगा और स्टार्टअप, ठीक है। तो I hope आपको अच्छा लगा होगा आज का ये वीडियो। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर करिएगा अपने सारे फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ में, और चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ज़रूर करिएगा। This is Adarsh and you are watching business skill with Aadarsh Singh, signing off.